हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। यार आज का हमारा जो टॉपिक है ना वो बहुत ही ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में मैं ये कहूँगा कि आपको परचेज़ करना चाहिए या आपको उस Batch में एनरोल करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। ये सारा इस Video में ही आपको क्लियर हो जाएगा और आप सही से फैसला ले पाएंगे कि यार मेरे को परचेज़ या एनरोल करना चाहिए नहीं इस Batch में। तो यार आज का जो मेन टॉपिक है ना वो है हमारा UPSC Prarambh Batch को लेकर। यार प्रारंभ Batch जब लॉन्च हुआ है ना, मतलब मैं आपको अगर रियलिटी बताऊं, बहुत बच्चों ने एनरोल किया है, भर भर के एनरोल किया है। आधे बच्चे जिन्होंने एनरोल किया है वो तो कर ही रहे हैं, कुछ कुछ टेलीग्राम पे चैनल्स भी है जहाँ पे इसके Video डाले जा रहे हैं और वहाँ पे भी एक पॉजिटिव रिव्यू ये आ रहा है, वो बच्चे बोल रहे हैं यार हम टेलीग्राम से नहीं पढ़ते क्योंकि यार देखिए कोई भी अगर वेबसाइट है, कोई भी कॉपीराइट है, आज नहीं तो कल लग ही जाएगा, वो तो बंद होना ही है, तो बच्चा जाएगा क्या, उसके तो बीच में प्रिपरेशन टूट गई है ना। तो बहुत से बच्चे बोल रहे हैं कि वो एनरोल करना चाहते हैं, बट आप लोग करो या ना करो इसका मैं वर्डिक्ट आपको इसमें दे दूंगा और आप खुद से भी आइडिया ले सकते हो। तो देखिए UPSC की जो प्रिपरेशन है ना, सबसे पहला क्वेश्चन ये आपके माइंड में आएगा कि UPSC की प्रिपरेशन में कितना टाइम चाहिए, मतलब एक एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करने के लिए क्या एक साल सफिशिएंट है, क्या दो साल सफिशिएंट है, क्या तीन साल सफिशिएंट है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपकी प्रिपरेशन किस लेवल की है। अगर आप ऐसे एस्पिरेंट हैं जिसका माइंडसेट बहुत पहले बन चुका है और पढ़ाई में बहुत अच्छा है, उसने हमेशा से अपने बेसिक्स को बहुत स्ट्रॉन्ग किया है, एनसीईआरटी रटी हुई है, सारी चीज़ें बहुत बेहतर तरीके से उसने तैयारी की हुई है, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो आपके लिए टाइमिंग कम रहेगी। बट बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो एक नींव रखना चाहते हैं इस प्रिपरेशन का, एंड वो चाहते हैं कि यार अभी अभी हम ग्रेजुएशन में गए हैं या सेकेंड ईयर में हैं ग्रेजुएशन के, अगर इंजीनियरिंग कर रहे हैं या वैसे, तो हम चाहते हैं कि हम अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें एंड एट the end ऐसा हो कि जब तक हमारी प्रिपरेशन कंप्लीट हो और जब हमारा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो, हमारे ग्रेजुएशन के साथ साथ हम UPSC के लिए भी तैयार हो चुके हों, या एटलीस्ट तैयार नहीं भी हुए हैं तो हमारा इस तरह के प्रिपरेशन हो जाए कि वो प्रिपरेशन के बाद अगर हम सिर्फ रिवाइज भी करते हैं तो भी सफिशिएंट हो एग्ज़ाम को निकालने के लिए, एग्ज़ाम को अटेम्प्ट करने के लिए। ठीक है, तो सबसे पहला अगर मैं UPSC का Prarambh 2026 Batch, जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, ये अगर मैं रिकमेंड करना चाहता हूँ तो मैं उन स्टूडेंट को करना चाहता हूँ जिनकी प्रिपरेशन अभी स्टार्ट करने वाले हैं, ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर में है, अभी करना चाहते हैं, 2026 में अटेम्प्ट देना है और अटेम्प्ट इतने सटीक तरीके से देना है कि एग्ज़ाम निकलने की पॉसिबिलिटीज़ हो, क्योंकि आपको पता है यार कंपटीशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि लोग बहुत पहले से प्रिपरेशन करना शुरू कर देते हैं, एटलीस्ट अपने बेसिक्स पे तो काम करते हैं। अब कुछ बच्चे ऐसा बोलेंगे कि यार सर हमारा दसवीं अभी कंप्लीट हुआ है, क्या हम ये Batch ले लें? यार मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ये Batch अभी लो, क्योंकि अगर आप लॉजिकली देखो तो आप पाँच साल बाद इसके लिए एलिजिबल हो गए UPSC के लिए, अब 2023 में हो, ठीक है। आप अभी से ले लोगे, आपके लिए सबसे बेसिक ये होना चाहिए कि आप अभी जो पढ़ाई कर रहे हो, आपका इलेवन ट्वेल्थ, उस पर आप अच्छे से ध्यान दो, उसको अच्छे से प्रिपेयर करो। जब आप कॉलेज में चले जाओगे और फिर आपके पास सफिशिएंट टाइम होगा प्रिपरेशन करने के लिए, फिर आप उस टाइम पे जो भी कोर्स आएगा उसके अंदर एनरोल करना। टेंथ वाले बच्चों के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। और यार आईएएस का एग्ज़ाम है, प्लीज़ इसे हवा मत बनाओ, है ना। अच्छे से प्रिपरेशन करो, ईमानदारी कितनी है आपकी प्रिपरेशन में ये मैटर करता है कि आपका एग्ज़ाम क्रैक होगा या नहीं। इससे मतलब नहीं है कि आपने कितना पहले शुरू किया है। अब मान लीजिए मैं पाँच साल पहले, सात साल पहले ही शुरू कर दूँ और मैं सोचूं कि यार हो जाएगा, तो ऐसा तो नहीं है ना। सात साल पहले मैं शुरू कर दूँ, हो सकता है कि मेरी प्रिपरेशन इतनी ईमानदारी से हो ही ना रही हो, मैं दिन में पाँच मिनट दस मिनट पढ़ता हूँ या किसी किसी दिन तो नहीं भी पढ़ता हूँ, पर मैं कहने को सात साल से तैयारी कर रहा हूँ। ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर तैयारी करना है पूरा ज़ोर शोर से करना है, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं या सेकेंड ईयर में भी हैं तो आप इस Batch को परचेज़ कर सकते हैं। या अगर आप एम कर रहे हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में ही देना है, बीच में आपकी कुछ प्लानिंग्स हैं आपका और एग्ज़ाम की, अदर एग्ज़ाम की, या आप जॉब वगैरह करना चाहते हैं बीच में, तो मैं रिकमेंड कर सकता हूँ कि हाँ आप UPSC का प्रारंभ ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स Batch आप परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं Batch के अंदर क्या-क्या मिलता है एंड क्या-क्या चीज़ें इसमें फैसिलिटीज़ मिल रही है, ठीक है। तो सिंपली एक्सप्लोर पे क्लिक कर लेते हैं। एक्सप्लोर पे क्लिक करने के बाद आपके सामने UPSC Prarambh 2026 का पूरा कंप्लीट यहाँ पे शो हो गया पेज, ठीक है। ऊपर आपको दिख भी रहा होगा पेज का यूआरएल, ठीक है। अब इसमें क्या-क्या चीज़ें हमें मिल रही है, सबसे पहले उस पर बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो UPSC का जो इस Batch का प्राइस है बहुत ही कम रखा है इन्होंने, इसके लिए हैट्स ऑफ टू पीडब्ल्यू। सिर्फ और सिर्फ बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये Batch मिल रहा है, वो भी तीन साल की कोर्स वाला, जो कि अगर ये ऑनलाइन नहीं होता और ऑफलाइन होता तो डेफिनेटली ये पॉसिबल नहीं हो सकता है। मतलब तैंतीस हज़ार रुपये में आप पूरा तीन साल UPSC की तैयारी कर रहे हैं, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो ये तो एक अपने आप में एक रिवोल्यूशन लाने जैसा है एजुकेशन इंडस्ट्री में। तो इस कोर्स का ड्यूरेशन तो हमने देख लिया कि तीन साल है। इसके अंदर लेक्चर्स आपको हंड्रेड प्लस मिलेंगे। हंड्रेड प्लस का मतलब ये नहीं है कि हंड्रेड हो गया और कंप्लीट, जब तक Syllabus कंप्लीट नहीं होता, चाहे वो दो सौ लेक्चर्स में ही क्यों ना कंप्लीट हो, दो सौ में है तो दो सौ आपको मिलेंगे।
तो इस तरह से आपकी तैयारी यहाँ पे रहेगी, है ना, कंप्लीट UPSC 2026 Batch की तैयारी में आपको Prelims की तैयारी कराई जाएगी, mains का इसमें प्रिपरेशन होगा, साथ में Interview होगा। Batch कंप्लीटली आपका इंग्लिश में रहने वाला है। It means English के कुछ कुछ वर्ड यूज़ करेंगे और हिंदी करेंगे, ऐसा नहीं होगा कि शुद्ध हिंदी में ही आपको बताया जाएगा। प्लस नोट्स जो रहेंगे वो आपके इंग्लिश में रहेंगे, ठीक है। अब क्योंकि इस Batch का प्राइस भले ही तैंतीस हज़ार है और तीन साल के लिए है, जो कि बहुत कम प्राइस है, बट बहुत से बच्चे ऐसे भी होंगे यार जो बहुत गरीब तबके से आते होंगे, जिनके पास ये तैंतीस हज़ार अफोर्ड करना ही बहुत मुश्किल है। तो यार आप उन बच्चों के लिए पीडब्ल्यू जो है वो काफ़ी अच्छा काम कर रहा है कि उनके लिए EMI Option available करवा रहा है। तो बच्चे अगर एक बारी में नहीं पे कर सकते तो वो उसको शॉर्ट टाइम स्पैन में भी पे करके वहाँ पे एनरोल कर सकते हैं, जो कि अपने आप में बहुत अच्छी चीज़ है। इसके लिए भी पीडब्ल्यू को यार मानना पड़ेगा कि बहुत अच्छा काम कर रहा है। इसके बाद हम बात करते हैं कोर्स के बारे में कि कोर्स का कैसा क्या रहने वाला है। सबसे पहले अगर हम कोर्स की डिटेल्स की बात करें तो इसमें टाइमिंग आता है। कोर्स जो है इसके अंदर क्लासेस की जो टाइमिंग रहेगी रेगुलर क्लासेस की, वो मंडे टू फ्राइडे रहेंगी। आपको दो लेक्चर्स मिलेगा डे में, डेढ़ घंटे का एक लेक्चर रहेगा जो कि पाँच से साढ़े छः और सात से साढ़े आठ रहने वाला है। वीकेंड जो है उसमें आपकी स्किल ओरिएंटेड क्लासेस रहेंगी हर शनिवार दो घंटे के लिए, जो कि पाँच से सात बजे तक रहेगा। लाइव लेक्चर्स की बात करें, ये आपका टोटली इंग्लिश में रहने वाला है, वो भी इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज़ द्वारा। उन फैकल्टीज़ के बारे में भी मैं आपको एक बार दिखा दूँगा किसका कितना कितना एक्सपीरियंस है, क्योंकि कोई भी कोर्स तैयारी करने से पहले आपको एक सही गाइडेंस जो आपको प्रोवाइड करे ऐसा गुरु ढूंढना पड़ता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे गुरु जो हैं, मतलब गुरु जो हैं उनमें कुछ कमी होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सभी गुरु अपने आप में ही बहुत बेस्ट है, बट आप किसके साथ सूटेबल होते हो, आपको किसका लेक्चर अच्छा लगता है या जो आपको पढ़ा रहा है उसके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप कोई भी प्रिपरेशन करने जा रहे हो तो, तो आपको इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज़ मिलते हैं। तीन साल जो है आपका ये, इसमें स्टेजेस की बात करें तो आपका UPSC जो है तीन साल के स्टेज में होगा, जिसमें फर्स्ट ईयर जो रहेगा वो आपका आधारशिला रहेगा। आधारशिला मतलब इसमें आपको जितनी बेसिक्स है, क्योंकि यार अगर UPSC की तैयारी करने जा रहे हो, आपका सिंपली किसी भी कोचिंग वाले का ये रहता है कि यार आपको एनसीईआरटी आती है। एनसीईआरटी तो आपको ऐसा रटा होना चाहिए कि आपको एक एक पेज पता हो, एक एक पन्ने का नंबर पता हो कि यार कोई टॉपिक बता दे आपको तो वो टॉपिक झट से दिमाग में आ जाए कि यार ये इस टॉपिक इस पन्ने पे है। तो एनसीईआरटी की आपकी बेसिक्स इसमें बिल्ड होगी फर्स्ट ईयर में, जिसको कहते हैं आधारशिला। आधारशिला ही मतलब है कि किसी चीज़ का आधार रखना, किसी चीज़ की नींव रखना। तो आपका एनसीईआरटी का पूरा कंप्लीट बेसिक्स जो है वो आपको कंप्लीट करवाया जाएगा। फिर जीएस की तैयारी होगी इसके अंदर, जनरल स्टडीज़ की। सी सेट के जितने भी कॉन्सेप्ट है, क्योंकि सी सेट को लोग लाइटली लेते हैं तो यार सी सेट को लाइटली नहीं लेना चाहिए, उसके भी कॉन्सेप्ट आपको करवाए जा रहे हैं। फिर आता है आपका सेकेंड ईयर अग्रिम पड़ाव। जब आप आधारशिला से निकलेंगे, अपनी बेसिक्स बिल्ड कर लेंगे, तो अब आगे आपको क्या करना है, अग्रिम पड़ाव रखना है। इसमें आपकी UPSC की प्रिपरेशन को एडवांस किया जाएगा विद ऑप्शनल। जो ऑप्शनल होता है आपको पता है, क्योंकि ऑप्शनल का बहुत तगड़ा रोल होता है, 500 नंबर तो सिर्फ ऑप्शनल ऑप्शनल के ही होते हैं। तो पहला तो ऑप्शनल सब्जेक्ट चुनना बहुत बड़ी बात है कि आप कैसा ऑप्शनल सेलेक्ट कर रहे हैं। साथ में यह है कि आपका जीएस भी जो है वो कंप्लीट होना चाहिए, उसके कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। तो आपको optional along with GS concept clear करवाया जाएगा सेकेंड ईयर में, जो कि अग्रिम पड़ाव में रहेगा। फिर अगर हम बात करें थर्ड ईयर की, जो कि फाइनल अभ्यास है, इसके अंदर आपको कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा with rigorous practice and revision. तो ये सारी चीज़ तो होगी। फिर आपका skill exclusive first two years, अब इसमें स्किल्स एक्सक्लूसिव में क्या रहेगा, इसमें आपको सॉफ्ट स्किल्स करवाया जाएगा जिससे आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हो पाए। क्योंकि आपको पता है कि अगर हम Interview में जा रहे हैं, अगर हमारी पर्सनैलिटी डेवलप नहीं है तो वहाँ पे हमें दिक्कत आ सकती है। आपको, आपके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए जिसके लिए आपको लीडरशिप की लर्निंग दी जाएगी। जितने भी, क्योंकि आप देखिए UPSC बनना इट्स अनदर थिंग, उसमें आपको प्रिपरेशन लगेगा, UPSC ने सिर्फ थप्पा लगाना है, बट ऑफिसर आप यहाँ से होने चाहिए। और ऑफिसर बनने के लिए ये ज़रूरी है कि आपकी पर्सनैलिटी उस तरीके से डेवलप हो कि आगे जाके जब आप ऑन ग्राउंड जाएं तो वहाँ पे आप सारी चीज़ें अच्छे से हैंडल कर पाएँ। तो इसलिए आपकी यहाँ पे ये करवाई जाएगी। एक्सट्रीम सिचुएशन हैंडलिंग आपको करवाया जाएगा, लीडरशिप लर्निंग, पर्सनल डेवलपमेंट, इस सब पे तो करवाया जाएगा। फिर हार्ड स्किल्स की बात करें तो यार आज के टाइम में अगर कोई भी UPSC एस्पिरेंट है तो उसको हार्ड स्किल्स तो आने चाहिए। मतलब आगे जाके आप मान लो सिर्फ पढ़ाई किताबी कीड़े बने रह गए और आपने सिर्फ किताबी नॉलेज ली है और आपके पास कोई ऐसी स्किल्स नहीं है और आपको अगर कभी कंप्यूटर पे काम करना है तो दिक्कत आ सकती है। तो आपको हार्ड स्किल्स जैसे कि Microsoft, Google, chat GPT etcetera, इन सब चीज़ों का बहुत ज्ञान होना चाहिए। और मेरा, मेरी तरफ से अगर माने तो यार कोडिंग आप ज़रूर सीखिएगा। कोडिंग आने वाला जो आगे का टाइम है ना, अगले 15-20 साल, उसमें इंडिया को बहुत लेवल अप करना पड़ेगा, क्योंकि अगर जिस तरह से टाइम आगे बढ़ रहा है और आप अपना स्किल्स नहीं इम्प्रूव कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं दिक्कत आपके में आ जाएगी कि आप टाइम तो आगे निकल जाएगा पर आप वहीं रह जाएंगे। तो जिस तरह से टाइम चल रहा है अपने आप को भी लेवल अप करना बहुत ज़रूरी है। तो पाइथन तो सबको आना चाहिए, एक कोडिंग लैंग्वेज आनी चाहिए, मैं पाइथन नहीं कहूँगा, मैं कोई भी कोडिंग लैंग्वेज एक तो आनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट फीचर की बात करें UPSC Prarambh की थ्री, थ्री इयर्स के प्रोग्राम में, तो इसमें मंडे टू सैटरडे आपका लूप रहेगा स्मार्ट क्लासेस से।
जिसमें आपका UPSC का बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्डिंग रहेगा, मार्केट बेस्ड स्किल्स आपको लेसन्स मिलेंगे। फिर मंडे एक्स्ट्रास की बात करें जो कि बैटल ग्राउंड अभ्यास रहेगा, इसमें आपका रिग्रेस टेस्ट रहने वाला है हर मंडे, ठीक है, ताकि जितना भी आपने एक वीक में पढ़ा है, ठीक है, उसको आप रिटेन कर पाओ। क्योंकि अगर मान लीजिए मैं पढ़ाई करता जा रहा हूँ, करता जा रहा हूँ, करता जा रहा हूँ, सिलेबस कंप्लीट करने पे ध्यान रखा, बट मैंने टेस्ट नहीं दिया, मैंने अपने आप को एनालाइज नहीं किया कि मेरे को सच में कितना आता है, मैं कितना रिटेन कर पाया हूँ, तो ये सबसे ज़्यादा कंसर्निंग बात हो जाता है। इसीलिए यहाँ पे आपका रिग्रेस टेस्ट लिया जाएगा। फिर स्पेशल संडेज़ की बात करें, इसमें पीयर लर्निंग सेशन रहेगा हर चौथे संडे, है ना, एवरी फोर्थ संडे ये आपका एक इंटेलेक्चुअल डिस्कशन होगा, ठीक है। आपके जितने भी पीयर हैं, जो आपके साथ वाले लोग हैं, उन ग्रुप्स में आपको बांटा जाएगा और डिस्कशन रहेगा, और आप प्रेजेंटेशन बेस्ड लर्निंग जो है उसके लिए आपको तैयार किया जाएगा इंटेलेक्चुअल डिस्कशन के लिए। फिर आपकी बात करते हैं बाय मंथली एड ऑन्स की, जो कि ब्यूरोक्रेट सेशन रहेगा हर सेकंड मंथ, ठीक है। सेकंड मंथ मतलब जैसे मान लीजिए इस महीने कोर्स शुरू हो रहा है तो अगला महीना सेकंड मंथ, फिर थर्ड महीने को छोड़ के फोर्थ मंथ, सेकंड मंथ, हर सेकंड मंथ जो है यहाँ पे इंटरेक्शन रखा जाएगा विद टॉपर्स, ताकि आप एक्सपीरियंस कर सके उनकी लर्निंग को, ठीक है, अलॉन्ग विद गेम्स वगैरह के साथ, ठीक है। नेक्स्ट बात करें फिफ्थ फीचर की, तो extras but essential of P UPSC Prarambh three year program MIRP। ये MIRP क्या है ये भी मैं बता देता हूँ। देखिए स्टूडेंट जो है Prelims एग्ज़ाम जब क्लियर कर लेंगे 2026 का, वो ओनली IAS offline centre वाला आ, द्वारा जो है वो बुलाए जाएंगे उनकी मेंस की फुल प्रिपरेशन के लिए और Interview के लिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। अगर आपने मतलब इस कोर्स में एनरोल कर लिया 2026 वाले में, आपने Prelims का एग्ज़ाम निकाल लिया, तो मेंस और Interview के जो सारी प्रिपरेशन आपका ऑफलाइन सेंटर पे आपको रख के वहाँ पे करवाया जाएगा, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, जिसमें आपको रहना भी फ्री रहेगा, ठीक है, रेजिडेंशियल फैसिलिटीज़ जो है वो आपकी फ्री रहेंगी। तो ये आपको पहला फीचर मिलने वाला है। फिर डाउट कॉर्नर की बात करें तो आपको आपका डाउट जो है, आपको डाउट सेक्शन जो है उसमें आप डाउट पूछ सकते हैं। आपके डाउट जो है, post your doubt and get a revert with stipulated time. जब आप डाउट अपना पोस्ट करेंगे गूगल फॉर्म के थ्रू, तो आपको एक स्टिपुलेटेड टाइम में आपको आपका डाउट जो है उसका क्लियरेंस मिल जाएगा। In the form to get mentorship call, और आपको क्या है मेंटरशिप कॉल के लिए गूगल फॉर्म फिल करना पड़ेगा यार। इसके बाद डेली क्लास नोट्स की बात करें तो क्लास नोट्स जो है वो प्रिपेयर किए जाएंगे सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट द्वारा, To be made available for downloading within twenty four hours, ताकि उसको अवेलेबल किया जा सके डाउनलोडिंग के लिए विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स, ठीक है। इसके बाद study pack exam oriented UPSC material, ठीक है, इसकी बात करें तो इसमें यार देखिए ये भी आपको मिल रहा है, उन्नीस संपूर्ण जीएस बुक्स मिलेंगे आपको हार्ड कॉपी के फॉर्म में इसी कोर्स के साथ। एनसीईआरटी की बुक्स मिलेंगी आपको चैप्टर वाइज हार्ड कॉपी के साथ, पूरा एकदम घर भिजवाया जाएगा और अदर रेलेवेंट मटेरियल्स आपको मिलेगा। अब देखिए जो बच्चे ईएमआई पे लेना चाहते हैं, जिनको यार लगता है कि तैंतीस हज़ार बहुत ज़्यादा है, मतलब देखिए अब मैं भी एक बहुत गरीब परिवार से आता हूँ और मेरे लिए भी एक बड़ा अमाउंट पे करना एक बारे में बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है कि यार मैं चाह कर भी नहीं कर सकता हूँ, है ना। भले ही ये अमाउंट कोर्स वाइज बहुत कम हो, बट किसी किसी के लिए ये अमाउंट भी बहुत ज़्यादा होगा। एक गरीब परिवार का लड़का, एक किसान का लड़का जो बहुत मुश्किल से सर्वाइव कर रहा है, उसके लिए हो सकता है कि यार वो ना कर पाए अफोर्ड। तो इसीलिए यहाँ पे दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं, प्रोपेल्ड और जोड़ो का, जिसके थ्रू आप इसमें एनरोल कर सकते हैं विद ईएमआई। एनरोल करने के लिए करना क्या होगा आपको, आ, सबसे पहले एनरोलमेंट से पहले यार एक बार टीचर्स के बारे में भी जान लेते हैं। टीचर्स देखिए यहाँ पे दीपेंद्र ढींगरा सर मिल रहे हैं आपको, जो कि ज्योग्राफी पढ़ाएंगे। पाँच साल का एक्सपीरियंस है इनका, ठीक है। बीटेक केमिकल इंजीनियरिंग में किया इन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से। इन्होंने काम किया है petro world largest petrochemical complex Reliance Industries के साथ, और इन्होंने मेंटोर किया है more than lakh of aspirant, लाखों लाख बच्चों से भी ज़्यादा एस्पिरेंट को। ये एसोसिएटेड रहे हैं leading IAS institution of India, Delhi, Chandigarh, Bhopal, Jaipur, Mumbai, इन सब में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा एसोसिएटेड रहे हैं इन आईएएस इंस्टीट्यूट के साथ। फिर बरतेंदु सिंह सर, ये पॉलिटी पढ़ाएंगे, बारह साल का एक्सपीरियंस है, एक लाख से भी ज़्यादा यूपीएससी एस्पिरेंट को इन्होंने मेंटर किया है, ठीक है। ग्रेजुएट है ये दिल्ली यूनिवर्सिटी से in political science and post graduate from Pune university, post graduate किया है इन्होंने पुणे यूनिवर्सिटी से। फिर इकॉनमी पाँच साल के एक्सपीरियंस ऋषभ शर्मा सर जो हैं वो पढ़ाएंगे, जिन्होंने पचास हज़ार से भी ज़्यादा स्टूडेंट को उनकी यूपीएससी की जर्नी में काफ़ी हेल्प की है। स्टेट टॉपर जो हैं in various exam like CAT, SNAP, IIFT and many more exams में रहे हैं। इन्होंने एमबीए की है from IIM Kozhikode. IIM में एडमिशन लेना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, पर इन्होंने आईआईएम से किया, मतलब आप खुद सोच सकते हैं कि इनका लेवल क्या है, मतलब किस तरीके का आपको यहाँ पे टीचिंग मिलने वाली है। फिर शिवम यश सर की बात करते हैं, आठ साल का एक्सपीरियंस है, एक लाख से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स को इन्होंने मेंटोर किया है। ग्रेजुएटेड है ये in BTech from R K G I T. इन्होंने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है, रिटर्न UPSC mains जो है इन्होंने दो बार किया है, एक बार इन्होंने Interview भी दिया है। इन्होंने ओनली I S में as a managing director MD के तौर पे पोजीशन हेल्ड की है। करंटली ये डायरेक्टर हैं at P W only I S. बहुत गजब के सर हैं, मज़ा आएगा आपको इनसे पढ़ने में। फिर सत्य प्रकाश शर्मा सर की बात करते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाएंगे आपको ये, बारह साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है इनका। इन्होंने मेंटोर किया है more than lakh of students, MPhil इन्होंने किया है, ठीक है, जिन्होंने इन्होंने रिसर्च पेपर भी लिखे हैं ऑफ ट्रेडिशन ट्रैरेपिस, केस स्टडी इन्होंने की है ऑफ तिबिया कॉलेज। फिर बात करते हैं देवेंद्र दुबे सर। देवेंद्र दुबे सर आपको हिस्ट्री पढ़ाएंगे, सात साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है इनका, मेंटोर किया है more than lakh UPSC students और एस्पिरेंट्स। इसके बाद तीन नेशनल और दो इंटरनेशनल पेपर इन्होंने पब्लिश की है। नेट एंड जेआरएफ क्वालिफाइड है, जेआरएफ होता है आपका जूनियर रिसर्च फेलो। पीएचडी की है इन्होंने फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद, मतलब इलाहाबाद काफ़ी अच्छा नाम है। फिर आ गए सुमित रेवड़ी सर, ये तो सबसे आ, मतलब अच्छे टीचर हैं, इनका आपको संवाद वगैरह आपको मिलेगा, ठीक है। काफ़ी मतलब बढ़िया टीचर्स मिल रहे हैं यार। तो मेरा मानना ये है कि अगर आपको सारी चीज़ों की प्रिपरेशन कराई जा रही है, ठीक है, सब कुछ आपको मिल रहा है, एक अच्छा ऑफलाइन एक्सपीरियंस मिल रहा है आफ्टर क्लियरिंग Prelims एग्ज़ाम, तो यार मेरे हिसाब से इससे ज़्यादा बेस्ट नहीं हो सकता है आपको। तो अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो सिंपली आपको करना क्या है, बाय बटन पे क्लिक करना है। बाय पे क्लिक करने के बाद ये देखिए आपको यहाँ पे जो इनका वेलकम किट है वो भी मिलेगा, P W only I S zipper laptop back bag है ना, बैक पैक। इसके बाद सेवन फिफ्टी एम एल का ये बोतल, डायरी, पेन वगैरह दिख रहा है आपको, ये सब तो मिलेगा ही। फिर आप प्रोसीड टू बाय पे जब क्लिक करेंगे, ठीक है, तो प्रोसीड टू बाय पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे पेमेंट पेज शुरू हो जाएगा, दिख जाएगा, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट पे करना चाहते हैं आप यूपीआई के थ्रू कर सकते हैं, कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। वॉलेट के ऑप्शन भी मिलते हैं, अगर पेटीएम के वॉलेट में पैसे रखे हैं आपने कोर्स को परचेज़ करने के लिए, फ़ोन पे वगैरह यूज़ करते हैं, मोबीक्विक वगैरह यूज़ करते हैं, इस सबसे कर सकते हैं। नेट बैंकिंग के भी ऑप्शन है, हर एक बैंक का ऑप्शन है। अगर ज़्यादा दूसरे बैंक का आपको चाहिए होगा तो मोर बैंक्स में जाके आप नीचे देख सकते हैं। फिर पे इन इंस्टॉलमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पे एक तो आपको इंस्टॉलमेंट में पे करना तो एक्जियो का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे आपकी एज ट्वेंटी एक वन ईयर से कम नहीं होनी चाहिए। और कोशिश करिए कि आप अपने पेरेंट्स के पैन या आधार कार्ड से अप्लाई करें, क्योंकि कई बार क्या होता है कि यहाँ पे कैंसिल हो जाता है, आ, मतलब इंस्टॉलमेंट नहीं लेते हैं लोग, अगर कोई न्यू आ रहा हो या उनके पॉलिसी में फॉल नहीं कर रहा हो। फिर पे यूजिंग you में ई एम आई में बात करेंगे तो क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप कोई भी अगर यूज़ कर रहे हैं किसी बैंक का तो उसके थ्रू भी कर सकते हैं। या डेबिट कार्ड से ई एम आई करना चाहते हैं तो डेबिट कार्ड से अभी तो फ़िलहाल नहीं है, हो सकता है इन फ्यूचर आपको देखने को मिले।
ये थी सारी कोर्स की डिटेल, मैंने आपको बताया। अब मेरा वर्डिक्ट क्या है, आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। डेफिनेटली जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि यार किन स्टूडेंट्स को लेना चाहिए, किन के लिए बेनिफिशियल रहेगा, तो यार अगर उन स्टूडेंट्स को लेना तो डेफिनेटली आप जा सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप सोच रहे हैं कि आप एक साल में कर लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं आपके, आपके लिए बस विश करूँगा कि आप अभी से तैयारी करिए। आप सेल्फ स्टडी भी करना चाहते हैं तो अभी से ही शुरू हो जाइए। कोर्स में एनरोल कर लेते तो अच्छा है, बट नहीं करते हैं कोई दिक्कत नहीं है, अभी से प्रिपरेशन करिए एंड अपनी प्रिपरेशन का बेसिक वाला पार्ट जो है उसको एटलीस्ट आप ख़त्म कर लीजिएगा। आपका जब भी एग्ज़ाम, आपका ग्रेजुएशन ख़त्म हो तो एक साल अच्छे से देकर कंप्लीट कर लीजिएगा तैयारी। हाईली रिकमेंडेड है मेरी तरफ से ये बैच। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा जो एक्चुअल में UPSC की तैयारी करना चाहते हैं। एंड मेरी तरफ से यार मैं आप सभी के लिए विश करूँगा कि आप अपने लाइफ में आगे बढ़ो, आप अच्छे से प्रिपरेशन करो, है ना। वीडियो अच्छी लग रही है तो ज़रूर लाइक करिएगा। Thanks for watching this video, bye bye.